इजी वेट लॉस, हेल्थ और इम्यूनिटी से रिलेटेड टिप्स और इंफॉर्मेशन के नए वीडियोस के बारे में सबसे पहले जानने के लिए नीचे के सब्सक्राइब के लाल बटन और बेल आइकॉन को अवश्य दबाएं।
बिना स्ट्रिक्ट डाइट को फॉलो किए या बिना हैवी एक्सरसाइज किए क्या आप अपने वजन को अधिक मात्रा में और जल्दी से कम करना चाहते हो? और हाँ, ये जो कैलोरी काउंटिंग की झंझट है कि किसमें कितनी कैलोरी है और कब कितना कैलोरी खाना है, ये सारे कैलकुलेशन की झंझट में पड़े बिना ही क्या आप बेस्ट परिणाम पाना चाहते हैं अपनी वेट लॉस की जर्नी में? तो यह वीडियो में जो ट्रिक्स मैंने बताई है वो आपको अवश्य लाभकारी होगी, तो इसे इसलिए पूरा देखिए और ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने ऐसी दस ट्रिक के बारे में बताया है जो आपको जब आप सोते हो तो आपकी फैट बर्निंग की प्रोसेस को, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है, स्टिमुलेट करती है और इसी वजह से आपका वेट लॉस का गोल अचीव करने में आपको आसानी होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको आश्चर्य होगा लेकिन ये सच है कि हमारी जो फैट बर्निंग की प्रोसेस है वो मैक्सिमम जब हम सोते हैं तब होती है और अगर हम सही तरीके से इस प्रोसेस को, इस मैकेनिज्म को स्टिमुलेट करें, एक्टिवेट करें तो बहुत ही अच्छी मात्रा में हम हमारे वेट को रात को नींद में ही बर्न कर सकते हैं, कैलोरी को बर्न कर सकते हैं। ये साइंटिफिकली प्रूव हुआ है। तो ऐसी ही साइंस बेस्ड और इफेक्टिव दस ट्रिक्स को मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं।
और इस वीडियो के अंत में वेट और बेली फैट को मेल्ट करने में बहुत ही लाभकारी और सिंपल उपाय के बारे में भी जानकारी दी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर आशीष एल ठक्कर, आपका health and weight loss coach, जिसे आप DrALT के नाम से जानते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आपके वेट और हेल्थ को बेहतर बनाने की ब्यूटीफुल जर्नी में।
अगर आप अपने मेटाबॉलिज्म को और फैट बर्निंग की प्रोसेस को फास्ट करना चाहते हो, अधिक इफेक्टिव बनाना चाहते हो, तो इसका सबसे बेस्ट तरीका है कि डिनर के यानी रात का जो खाना है उसको खाने के दो से तीन घंटे पहले आपको vitamin C rich citrus fruit को खाना चाहिए अच्छी मात्रा में। सिट्रस फ्रूट यानी इसमें ऑरेंज है, स्वीट लाइम है, लेमन है, ऐसे फ्रूट्स को आप अवश्य खाएं रात को डिनर से दो तीन घंटे पहले। अगर इसे आप इस तरह दो से तीन घंटे पहले डिनर के खाते हो तो जब रात को आप सोते हो तो आपकी फैट बर्निंग की प्रोसेस बहुत ही अच्छी तरह से होती है। तो इसका अवश्य इस्तेमाल कीजिए। Eat salads before dinner. Dinner में आप दो प्लेट बनाइए, एक प्लेट में सलाद लीजिए और दूसरी प्लेट में आप जो आपका नॉर्मल खाना है उसे लीजिए। सलाद की मात्रा आपका वजन इंटू फाइव, मतलब जितना भी आपका वजन है उसको फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए और उतने ग्राम सलाद आप खा सकते हैं। ये आपके लिए बहुत इफेक्टिव रहेगा।
यानी फॉर एग्जाम्पल आपका वजन अगर सत्तर किलो है तो आपको तीन सौ पचास ग्राम तक सलाद खाना चाहिए, अगर साठ किलो है तो तीन सौ ग्राम तक सलाद खाना चाहिए। थोड़ी जो इसकी क्वांटिटी है, वेट है, कम ज़्यादा हुआ तो चलेगा, लेकिन डिनर के पहले सलाद अवश्य खाएं। कुछ लोग डिनर के साथ में सलाद खाते हैं, वो तो इफेक्टिव है ही, अच्छा है, लेकिन अगर उसको डिनर से पहले ही पूरा सलाद खा लेते हैं तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। इससे एक फ़ायदा तो ये होगा कि हमारा जो मेन खाना है उसकी क्वांटिटी थोड़ी कम हो जाएगी, हम उसे कम खाएंगे, हमारी भूख कंट्रोल होने में भी मदद होएगी। और दूसरा, ये जो सलाद होता है वो फाइबर से रिच होता है, इसमें बहुत अच्छी मात्रा में फाइबर्स होते हैं जो हमारी वेट लॉस की जो प्रक्रिया है उसको बहुत ही अच्छे से मदद करते हैं तेज होने में और बेस्ट होने में। तो इसे आप अवश्य खाएं और अगर आप चाहें तो इसको तुरंत पहले खाने के बदले खाने से एक दो घंटे पहले भी खा सकते हैं, लेकिन सलाद का डिनर से पहले अवश्य इस्तेमाल करें और आपकी वेट लॉस की जर्नी को फास्ट बनाएं। Select vegan and light food in the dinner, यानी रात के खाने में शाकाहारी, मिल्क प्रोडक्ट रहित और लाइट खाने का उपयोग करें, क्योंकि जितना ही आप डिनर में लाइट खाना खाओगे उतना ही हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम पे लोड कम आएगा, तो वो थकेगी नहीं और उसकी जो एनर्जी बचेगी उसका वो इस्तेमाल करेगी फैट बर्निंग में। जो बॉडी में जहां जहां अनावश्यक और हानिकारक चर्बी जमा हुई है उसको वो बर्न करने के काम में अपनी एनर्जी को यूज कर सकती है। तो इस वजह से भी आपकी फैट बर्निंग की प्रोसेस बेस्ट होगी और फास्ट होगी। Finish your dinner as early as possible to give more time for fat burning. जी हाँ, इसी तरह से अगर आप फैट बर्निंग की प्रोसेस को अधिक टाइम देना चाहते हो तो आपका डिनर जल्दी समाप्त कर दीजिए। और खास करके अगर हम डिनर को सूर्यास्त से पहले या सूर्यास्त के बाद जितना जल्दी करते हैं उतने अच्छे से हमारा जो डिनर का खाना है वो डाइजेस्ट होता है, क्योंकि वरना हमारी आंतें थक जाती है। आप ही सोचे, सुबह उठते तब से हम कुछ ना कुछ खाते रहते हैं तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम खाना डाइजेस्ट करने में बहुत ही बिजी रहती है। जिस तरह अगर मोबाइल के अंदर एक ऐप ऐसा है जो सबसे ज्यादा बैटरी कंज्यूम करता है तो उसे ज्यादा चलाने से हमारी बैटरी जल्दी ड्रेन होगी, जैसे कि कैमरा। उसी प्रकार हमारे शरीर में जो सबसे ज्यादा एनर्जी यूज करने वाला कोई ऐप है तो वो है हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इसीलिए डिनर को हम जितने जल्दी खा लेते हैं उतनी हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम फ्रेश रहती है, क्योंकि फिर जैसे जैसे टाइम बढ़ता है हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम थकी हुई रहती है और फिर ये थकी हुई सिस्टम अगर लेट खाना खाया तो उसे ठीक से डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी, सुस्त रहेगी। और अगर पेट में अनडाइजेस्टेड पार्टिकल होते हैं तो हमारी वो फैट बर्निंग की प्रोसेस में बहुत बड़ी बाधा निर्माण करते हैं और हमारी ये प्रक्रिया स्लो हो जाती है। और डिनर में प्रोटीन का समावेश करने से भी फैट बर्निंग की प्रोसेस में बहुत हेल्प होती है, क्योंकि प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए बॉडी फैट को ब्रेक करता है, बर्न करता है, उसका इस्तेमाल करता है। इसलिए लिमिटेड क्वांटिटी में रात के डिनर में प्रोटीन का इस्तेमाल कीजिए और ये प्रोटीन को हम जो अंकुरित दाल है उसके रूप में खाना सबसे बेहतर होगा। इसलिए हम अंकुरित दालों को डिनर में इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि अंकुरित मूंग है, अंकुरित चना, अंकुरित छोला आदि।
लेकिन इसकी क्वांटिटी हमारी जितना बॉडी वेट है उतना ही होनी चाहिए। जैसे कि अगर किसी का वेट अस्सी ग्राम, जैसे किसी का वेट अस्सी केजी है तो उसको अस्सी ग्राम तक अंदाज से इसे खाना है डिनर में। और अगर डिनर में इसे खाना संभव न हो तो हम ड्राई फ्रूट को या तो चना सिंगदाने को लगभग एक मुट्ठी भर शाम के नाश्ते में खा सकते हैं। इसकी वजह से भी रात को जब हम सोते हैं तो हमारी फैट बर्निंग की प्रोसेस फास्ट होती है। और हाँ, जिस रूम में हम सो रहे हो वहां पर एकदम तेज लाइट ना हो, इस बात का ध्यान रहे। रूम जितनी डार्क होगी उतनी ही फैट मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस अच्छी होगी, क्योंकि डार्क रूम में मेलाटोनिन नाम का जो एक हार्मोन है वो स्टिमुलेट होता है और ये हार्मोन अच्छी स्लीप के लिए तो जिम्मेदार है ही, लेकिन उसके साथ में ये हार्मोन हमारी फैट बर्निंग की प्रोसेस को भी बहुत अच्छे से हेल्प करता है। यह साइंटिफिकली प्रूव हुआ है। आजकल की जीवन शैली में जब भी हम सोते हैं तो सोने के जस्ट पहले तक हम मोबाइल, टीवी या लैपटॉप का इस्तेमाल करते रहते हैं। के अंदर से एक जो लाइट जनरेट होती है उसका भी हमारे बॉडी में मेलाटोनिन हार्मोन को डिक्रीज करने का इफेक्ट पाया गया है और ये मेलाटोनिन डिक्रीज होने से हमारी फैट बर्निंग की जो प्रोसेस है वो स्लो हो जाती है। इसलिए अगर आप चाहते हो कि जब आप रात को सोए हो उस टाइम पे आपका फैट अच्छे से बर्न हो तो एटलीस्ट थर्टी मिनट पहले आप ये मोबाइल, लैपटॉप या टीवी से दूर हो जाइए। Meditate and visualize your weight loss success. हमें जितनी अच्छी नींद आएगी उतना भी अच्छा हमारा फैट बर्निंग का प्रोसेस होगा। और इसके लिए रात को सोने से पहले सारे नेगेटिव विचारों को दूर करके किसी से भी कुछ गिला शिकवा हुआ है तो उन सभी को माफ करके वो सारे नेगेटिव इमोशंस को रिलीज करके मेडिटेशन करके मन को शांत करके सोइए, ताकि आपको अच्छी नींद आए और जितनी अच्छी नींद होगी इतनी ही अच्छी फैट बर्निंग की प्रोसेस होगी। और इसके साथ में हमारे अंतर मन को अगर ठीक से क्लियर पिक्चर में हमें दिया गया हमारा जो लक्ष्य है, गोल है, तो अंतर्मन ठीक उसी के लिए तैयारी करता है, कार्य करता है। इसीलिए सोने से पूर्व जो भी आपका वेट लॉस गोल है, आप जैसे खुद को देखना चाहते हो वो चित्र को, वो छवि को आप कल्पना में आंखें बंद करके विजुलाइज कीजिए, देखिए कि यस मेरा शेप, मेरा फिगर या तो मेरा जो भी वजन है वो जितना आप चाहते हो उतना हो गया है। वैसा जो आप पाना चाहते हो विजुलाइज कीजिए कि वो आपने पा लिया है। कुछ क्षणों के लिए सोने के पहले आंखें बंद करके कल्पना में देखिए अपने आप को वो रिजल्ट प्राप्त करते हुए, और वो रिजल्ट प्राप्त होने पर आपको जो भी खुशी होगी उससे अपने दिल में फील कीजिए। जितना क्लियर आप इसे देख पाएंगे और जितने क्लियरली उस खुशी को फील कर पाएंगे, अधिक मात्रा में वो खुशी को फील कर पाएंगे, उतना ही बेस्ट रिजल्ट आप पाएंगे। और लास्ट लेकिन बहुत ही इफेक्टिव जो ट्रिक है वो है कि रात को सोने के पहले वेट लॉस ड्रिंक आते हैं नेचुरल, उसे पी के सोइए। इससे तो आपकी जो वेट लॉस की प्रोसेस है वो एकदम बूम हो जाएगी, स्पीड से बढ़ जाएगी। तो ये वेट लॉस ड्रिंक क्या है इसके बारे में मैं जानकारी देने वाला, पूरा डिटेल में इसकी रेसिपी बताने के लिए एक वीडियो बनाने ही वाला हूँ। तो इस नए वीडियो के बारे में सबसे पहले जानने के लिए आप मेरे सब्सक्राइब के अगर बटन को अभी तक नहीं दबाया है तो अवश्य दबाएं।
और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलना, क्योंकि बेल आइकन को दबाने पर, उसको ऑल पे सेट करने पर ही आपको नोटिफिकेशन आता है, वरना सिर्फ सब्सक्राइब करके वो नहीं आएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर भी अवश्य करना, और आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में अवश्य लिखना। और अगर आप चाहते हो कि मैं हेल्थ या ओबेसिटी से रिलेटेड इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो उसको भी अवश्य कमेंट में लिखना। मुझे संभव हुआ तो मैं वो वीडियो जल्दी से जल्दी अवश्य बनाऊंगा।
तो आइए अब जानते हैं वेट और बेली फैट को मेल्ट करने में बहुत ही लाभकारी और सिंपल रेमेडी यानी उपाय के बारे में।
अनेक संशोधनों और प्रयोगों से यह बार बार साबित हुआ है कि कपालभाति प्राणायाम पेट की चर्बी और वजन कम करने में लाभदायक है। इस क्रिया में आपको सांसों को जल्दी जल्दी छोड़ना होता है, जिससे आपके पेट की जबरदस्त एक्सरसाइज होती है, जिसके फलस्वरूप चर्बी आसानी से और तेजी से कम होने लगती है। तो आइए जानते हैं कपालभाति करने का सही तरीका।
कमर और गर्दन सीधी रहे इस बात का ध्यान रखकर सामान्य मुद्रा में बैठ सकते हैं या फिर पद्मासन, वज्रासन या सिद्धासन में भी बैठ सकते हैं। इसके बाद पेट को ढीला छोड़ना है और नाक से सांसों को बाहर छोड़ना है। इस प्राणायाम में मात्र सांस को शक्तिपूर्वक बाहर छोड़ने की क्रिया में ही पूर्ण ध्यान देना है। इसमें सांस को अंदर लेने के लिए प्रयत्न करने की आवश्यकता नहीं है। यह क्रिया स्वाभाविक रूप से अपने आप हो जाती है। सांस को बाहर निकालते हुए पेट को अंदर की ओर लेना है। सांस को बाहर निकालने के लिए जो बल फोर्स लगेगा वह पेट से लगेगा। सहजता से लगातार नाक से सांस को बाहर निकालने और पेट को अंदर खींचने की क्रिया को करते रहना है। कपालभाति करते समय मन में विचार। कपालभाति करते समय कुछ विशेष विचार करने से मन की सफाई होने में सहायता होती है। सांस को बाहर छोड़ते समय मन में विचार करें और कल्पना करें कि जैसे मैं नाक से सांस को बाहर छोड़ रहा हूँ, इस बाहर फेंकी जा रही सांस के साथ मेरे शरीर के सभी रोग और तकलीफें भी बाहर निकल रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं। मैं मुक्त हो रहा हूँ, फ्री हो रहा हूँ। बाहर फेंकी जा रही सांस के साथ मेरे मन की सारी नकारात्मकता, डर, टेंशन, गुस्सा, नफरत, निराशा, दुख, अपराध बोध, हीन भावना आदि विकार भी बाहर निकल रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं। मैं बिना किसी शर्त के सभी को और खुद को भी माफ करता हूँ। मैं मुक्त हो रहा हूँ, फ्री हो रहा हूँ। जिसको जो भी रोग या मानसिक समस्या है उसके नष्ट होने के विचार और कल्पना करने से विशेष लाभ होता है।
कुछ सूचनाएं। शांत, हवादार और समतल जगह पर प्राणायाम करने से अधिक लाभ होता है। आरंभ में प्राणायाम को एक मिनट करें, फिर हर पाँच दिन बाद एक मिनट बढ़ाते हुए पाँच से पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं। आवश्यकता हो तो इसे दिन में दो बार भी कर सकते हैं। आवश्यकता अनुसार बीच में आराम ले सकते हैं। इस प्राणायाम को सुबह पेट साफ करने के बाद खाली पेट करना अधिक लाभकारी होता है। अगर सुबह खाली पेट इसे करना संभव न हो तो खाने के चार घंटे या अल्पाहार के दो घंटे बाद इसे कर सकते हैं।
पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर अवश्य करें और अब तक सब्सक्राइब न किया हो तो नीचे के लाल बटन को दबाकर कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी अवश्य दबाएं, क्योंकि मेरे हर नए वीडियो के बारे में आपको सबसे पहले पता चले। Stay connected, stay healthy, grow happy.